हेलो फ्रेंट्स वैल्कम टू एंजल मैथ कॉंपिटिशन फ्रेंड्स आज की वीडियो स्टाट करेंगे हम गगन परताफ सर्की बुक्स SSE CGL Mance और इसमें CGL Mance के imported question दिये गए हैं तो इन सभी question को करने के लिए हम लेकर आए हैं आपके लिए सबसे खतरनाग question की tricks और बहुत ही easy method से आपको हर question कराई जाएंगे और यह book से SSE CGL Mance और all other CGL exam के लिए imported है तो friends इस books के हर question आपको one by one कराई जाएंगे और यह book chapter wise है तो आपके सामने हम भी chapter wise question को ही handle करेंगे तो आए इस्टार्ट करते हैं आज का first chapter लेते हैं percentage तो percentage के ही आपर 2010 से लेकर 2021 तक के इसमें question को submit किया गया है तो हर question को हम भूँत आसान से और easy method से करेंगे तो आए इस्टार्ट करते हैं friends friends question को start होने से पहले आप हमारे channel को subscribe कर लेजिए जिससे के हम आपके सामने बहुत ही अच्छी books की जो है तियारी कराते रहें और आपको नही नही techniques के question सिखाते रहें तो friends आप हमारे channel को like करे subscribe करें जिससे हम आपके सामने standard और खतरनाख technique लेकर आए तो आईए start करते हैं आज की video का first question चाय के मुले में 10% की कमी होने से एक वैपारी 22,500 रुपे में 25 किलोग्राम अधिक चाय खरीद सकता है तो चाय का परती किलोग्राम कम हुआ मुले कितना होगा तो देखे इस परकार के जो भी question आपको देखने को मिलेगे exam में या किसी भी book में तो इस परकार की question को हल करने का बहुती आसान तरीका है दी गई कीमत सबसे पहले देखते हैं दी गई कीमत 22,500 रुपिया है तो 22,500 हम यहां पर नोट करेंगे तो 22,500 रुपिया 22,500 रुपिया यहां पर हम लिख लेते हैं देखे 22,500 रुपिया लिख लेते हैं यहां पर और हमें मालूम है कि मुल्य में 10 परसेंट की कमी होने से 25 किलोग्राम अधिक चाय खरीदी जा सकती है तो यहां पर इस रेट पर हम 10 परसेंट की कमी को लिख लेते हैं और जैसे ही रेट में 10 परसेंट की गिरावट या कमी आती है तो इस कमी के कारण 25 किलोग्राम अधिक चाय हमें प्राप्त होती है तो 25 किलोग्राम जितना भी चाय अधिक या कम प्राप्त होगी उसकी संक्या हम नीचे लिखते हैं तो 25 kg चाय हमें अधिक प्राप्त होगी जैसे हम यहां से 25 से इसको भाग करेंगे और इस पूरी condition या calculation को हल करेंगे तो यहां से हमें 1 kg का मुले गयात होगा यानि कि एक kg चाय का मुले हमें गयात हो जाएगा और जो कि अब का मुले है यानि कि रेट के कम होने के बाद का मुल्य है तो आइए फ्रेंट सल करते हैं देखें परसेंट से मैंने दो जीरो को काट दिया अब पच्चिस से दो सो पच्चिस को बाग देंगे पच्चिस नम्मा दो सो पच्चिस और ये जीरो यहाँ पर लग जाएगी तो यह 90 बार डिवाइड हो चुका है तो यहाँ से हमें मालूम हो गया है कि चाय का परती किलोग्राम कम हुआ मुल्य है 90 रुपे पर केजी तो हमारे कोश्चन का अंसर बनता है 90 रुपे पर केजी ओप्शन सी हमारी कोश्चन का अंसर है तो दीखे फ्रेंड इस तरह के आसान और आसान बहुत ही इजी तरीके से आप हर कोश्चन कर सकते हैं तो नेक्स्ट कोश्चन लेगी है राम ने अपनी आए का 4 परसेंट किसी दान में तता सेस का 10 परसेंट एक बैंक में जमा कर दिया तो दीखे राम की जो आए टी उसमें से उसने 4 परसेंट किसी दान में दिया तो सेस बच गया उसका 96 परसेंट यानि कि सेस उसकी आए का 96 परसेंट बच गया और दान देने के बाद इस सेस का 10 परसेंट एक बैंक में जमा कर दिया तो 10% बेंक में जमा करने के बाद फिर 90% सेज बच गया उसकी आएगा 10% जमा होने के बाद 690% बच जाता है और इसके बाद धन के रूप में उसके पास 640 रुपे बच जाते हैं तो यहां पर हमारा सेज बरावर सेज कॉंसेप लगता है तो 640 रुपे सेज बच जाते हैं और यहां से हम इस कोशन को अल कर लेंगे और यहां से पता लग जाएगा कि राम की आएग कितने रुपे थी तो देखे प्रेंट्स कोशन को अल करते हैं 0 से 0 रिवाइड 9 नम्मा 81 पांच बच गया होगे चोवण 9 छिक चोवण और च्छान में से च्छान में डिवाइड हो जाएगा और जैसे कि पता है कि उसकी आएगा सेज बचावा भागता यह सेज सेज को हमने डिवाइड किया अब यहां से इस कुशन को अल करेंगे जैसे कि राम की आएग थी हमें मालूम नहीं कितनी थी तो उस आएगा यह सेज बराबर सेज किया है अब यहां से इस्कौल करेंगे तो राम की आहे हमें प्राप्त हो जाएगी 100 गुना 100 करेंगे 10,000 रुपे तो राम की आहे 10,000 रुपे थी यही हमारे question का answer है option D 10,000 रुपヤ question number 3 लेकिन यदि किसी आयत के लंबाई को 10% अधिक तता उसकी चोड़ाई को 10% कम कर दिया जाए तो उसके छेत्रबल में क्या परवो पड़ेगा यानि कि उसका छेत्रवल बढ़ेगा या उसका छेत्रवल घटेगा और कितना परसेंट बढ़ेगा या कितना परसेंट घटेगा ये कुशन में पूछा गया है तो friends आएए देखते हैं किसी आयत के छित्रफल में व्रद्धियक कमी की बात की जा रही है तो देखें जैसे कि हमें मालूम नहीं है जब भी कोई भी question जब percentage से related होता है तो परतेक संक्या 100 माल लेते हैं यानि कि यहां पर आयत का छित्रफल के बारे में discuss की जा रही है तो आयत का छित्रफल पहले सो रहा होगा तो यहां लिखेंगे कि आयत का छित्रफल सबसे पहले आरम में सो था और यही उस छित्रफल में जो आयत की लंबा ही है उसको 10% बढ़ा दिया जाए तो देखें जैसे की परसेंट व्रद्धी कहते हैं तो सो में जोड़कर लिखेंगे 110 परसेंट और उसकी चोड़ाई में 10 परसेंट की कमी करती जाए तो सो में से 10 गटा कर लिखेंगे 90 परसेंट तो यहां से हमें अब आयत का नया छित्रफल के बारे में मालूम हो जाएगा कि आयत के छित्रफल में हमें व्रद्धी देहने को मिल रही है या आयत के छित्रफल में हमें कमी देहने को मिल रही है तो यहां से हम इसको ग्याद कर लेंगे देखें 100 से 100 काटा और 20 से ये 20 काटी गई और 11 की 9 में गुणा करेंगे 11 नम निन्यान में तो देखे 11 नम निन्यान में जैसे ही आयत की लंबायर चोड़ाई में व्रद्धी की गई अब आयत का छेत्रफल रह गया 99% जैसे कि मैंने पहले माना तौटा कि आयत का छेत्रफल 100 था अब 100 से है 59 रह गया इसका मतलब यह हो गया कि आयत के छेत्रफल में 1% की कमी हुई है तो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है, हमें मालुम हो रहा है कि आयत के चेतरफल में 1% की कमी हुई है और यही हमारे question का answer है, कि आयत के चेतरफल में 1% की कमी होगी option A हमारे question का answer होगा अब इसको हम एक सुत्र और एक trick के मादधम से भी हम यहाँ पर इसको हल कर सकते हैं देखे जब भी percent व्रद्धी और percent कमी कहे तो इसके लिए एक formula होता है व्रद्धी के लिए plus A और कमी के लिए minus B और दोनों की गुणा करेंगे पलस माइनस माइनस A B बटे 100 तो यह हमारा formula बनता है यह कह सकते हैं यह trick बनती है और इस trick से भी हम question को अल कर सकते हैं देखें आयत की लंबाई में 10% के व्रद्धी तो पलस 10 लिकेंगे माइनस 10% ही कमी माइनस 10 लिकेंगे और पलस माइनस माइनस दोनों की गुणा करेंगे 10 दाम 100 और बटे में यहाँ पर 100 और परसेंट का चिन यहाँ पर लास्ट में लगाते हैं जैसे कि यहाँ पर टिक्स में भी बताया गया है तो अब इसको हम हल करेंगे देखें पलस माइनस कट गया अब 100 से 100 को डिवाइड करेंगे एक बार कटे गा यह यानि के 1% की कमी माइनस का चिन रिपर्जेंट करता है कमी को तो आयत के छेतवल में 1% की कमी होगी तो यहाँ पर हम इस कोर्षन को इस परकार भी सोल कर सकते हैं तो फ्रेंट्स बहुत ही आसान और बहुत एजी में थड़े हैं और ये बहुत ही इससे भी आसान रहेगा क्योंकि इसके लिए हमें Tricks को याद रखना पड़ता है लेकिन यापर हमें कोई भी Tricks याद नहीं करनी होंगी तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है और आगे भी आपको हर Question इसी की मदद से आसान पढ़ेगे तो आएए फ्रेंट्स देख लेते हैं नया कोश्चन, कोश्चन नमबर च्यार, देखें हर कोश्चन आपको बहुती आसान और सुन्दर तरीके से कराई जाएंगे, जब किसी खिलोने के मुले में 20% की व्रद्धी हुई है, तो बेचे के नए खिलोने की संक्या, जैसे देख जब रेट बढ़ जाता है, तो उसकी विक्रे मुले कम हो जाता है, तो इसी परकार फूचा गया है कि दुकान की कुल विक्री पर क्या परभव पड़ेगा, तो यहाँ पर भी एक कोश्चन नम इसी परकार से अल कर सकते हैं, देखें, सबसे पहले उसकी विक्री सो रही होगी, और जैसे उसने अपने खिलोने के मुले में 20% की व्रद्दी की, तो अब हो गया 120% बटे सो, तो उसके खिलोनों की संक्या में 15% की कमी हो जाती है, जैसे कि मैंने बताया है कि परसेंट व्रद्दी आए तो सो में जोड़ कर लिखेंगे, और % कमी आ जाये तो 100 में से घटा कर लिखते हैं अब आप जानते हैं कि 100 में क्यों जोड़ कर लिखते हैं क्योंकि percentage का आर्थ होता है किसी भी कोई भी संक्या या कोई भी वस्तू उसकी कीमत उसकी value हमेशा 100% होती है जब बात percentage की की जाये तो कोई भी वस्तू या कोई भी संक्या शम अपने आप में 100 होती है क्योंकि percentage वाले कोशनों में percentage के according उसकी value 100% मानते हैं तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जब percentage ब्रद ही कहे तो 100 में जोड़ कर लिखेंगे और जब percentage कमी कहे तो 100 में से घटा कर लिखते हैं तो इसी परकार यहाँ पर 15% की कमी हो गई है तो 100 में से घटा कर लिखेंगे 15% की कमी 85% 15 की कमी हो गई तो 85% यहाँ पर लिखा जाएगा और अब इसको हम आसानी से याल करेंगे 100 से 100 डिवाइड और 20 छिक है 120 और 20 पंजे 100 और 5 से मैंने इसको डिवाइड गया 17 वार और 17 छिक है 102 देखे 17 गुणा 6 करेंगे 17 छिक है 102 जैसे कि मैंने बताय था उसकी वैल्यू पहले 100 थी 100 से आब कितनी हो गई हो 102 तो यहां से हमें मालुम हो गया है कि उसके जो बिक्री मुल्य है या बिक्री पर जो परभव पड़ा है वो 2 परसेंट वरद्धी का पड़ा है तो उसके बिक्री मुल्य पर 2 परसेंट की वरद्धी होगी तो उसके बिक्री मुल्य में 2 परसेंट की वरद्धी होगी और यही हमारे कोश्यन का अंसर होगा उपसने दो परसंट की वरद्दी तो देखे प्रेंट्स बहुत ही अच्छे अच्छे कोश्यन आपको आगे धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तो लेटेस्ट और खतरना कोश्यन आपके आगे आते जाएंगे और उनको भी हम बहुत ही आसान और सुन्दर और खतरनाक टेकनिक से करते रहेंगे तो वीडियो को इसकी मत कीजिएगा आगे देखते रहेंगे और खतरनाक से खतरनाक कैल्कुलेशन और उनके सोलूशन आपको देखने को मिलते रहेंगे कोश्चन नमबर फाइव मानवेंदर परती मां 15,000 रुपे कमाता है और उसका 80% वै करता है वेतन में संसोधन के कारण उसकी मासिकाई में अब 20% की व्रद्धी हुई है किंदू वस्तों के मुल्ले बढ़ जाने से उसे अब 20% अधिक वै करना पड़ता है उसकी नई बचत बताए तो देखे बहुती आसान और बिल्गुल इजी तरीके से कोश्चनल करेंगे मानवेंदर की परती मां आयती 15,000 रुपिया देखे 15,000 रुपे थी उसका 80% खर्च कर लेता है देखे इसका 80% खर्च बेढ़ता है 12,000 रुपिया तो 12,000 रुपे खर्च कर लेता है उसके बाद बचत होती है उसकी 15,000 में से 12,000 रुपे की खर्च कर लिया तो बचत संसोदन के कारण उसकी मासीकाई में 20% की वरद्धी हो जाती है यह उसकी मासीकाई है इसमें हमने 20% की वरद्धी करेंगे इसमें हम 20% की व्रद्धी करेंगे तो यह 18,000 रुपे हो जाती है देखे 15,000 का 20% वेड़ता है 3,000 रुपे और बढ़ जाता है तो अब बढ़कर 18,000 रुपे हो जाती है जैसे उसकी व्रद्धी हुई तो उसका वेड़ी 20% अधिक हो जाता है तो देखे पहले उसका 80% खरच होता था 12,000 रुपे अब 20% और अधिक खरच हो जाता है तो यहाँ पर हम 12,000 पर 20% और अधिक खरच देखता है कितना वेड़ता है 100 में जोड़कर लिखेंगे 120% अब उसका नया खरच होगा परसेंट से मैंने यह 2,0 काटी 12,12, 144 और 2,0 यह तो 14,400 उसका नया खरच होता है जबकि उसकी नहीं आया है 18,000 18,000 में से उसका खरच हो जाता है 14,400 तो उसकी नहीं बचत कितने होगी तो उसकी नहीं बचत होगी 18,000 में से 14,400 गटाएंगे तो 3,600 बचेगा और यहीं उसकी नहीं बचत होगी और यहीं हमारे कोशन का आंसर बनेगा ओप्सन भी 3600 रुपिया यानि के 3,600 रुपिया है अब आप नेक्स्ट कोशन भी देखेंगे तो फ्रेंड्स यदि आप कोशन की लेंगवेज को बहुत अच्छी तरीके से समझेगे तो आपका जो कोशन है वह बहुत इजी हो जाएगा और आपके मेध के हर चैप्टर हर कोशन आपके लिए आसान बन जाएगे तो सबसे इंपॉर्डिड और बैश्ट है कोशन की लेंगवेज और उस लेंगवेज के Arkौडिंग है हमें हर कोशन करना होगा यही हमारा तरीका है, टेलेंट है, तकनीकी है, तो इस तकनीकी को आप सीख कर आप कोश्णों को बहुत आसान कर सकते हो और सेकंड हो में कर सकते हो, तो देखें नेक्स्ट कोश्ण आपके सामने, दो संक्याए किसी तीशरी संक्याए से करम से साड़े बारः परसें तता पचीस परसेंट अधिक है तो देहिए यहाँ पर दो संक्या है खिसी तीसरी संक्या से अब तीसरी संक्या से यह compare कर रही है percentage में तो यहाँ पर तीसरी संक्या होगी 100 और 100 से यह पहली संक्या 12.5 पर्सेंट जादा है तो 115 इस परकार से लिएगा हम यहां पर इसको और दूसरी संक्या इससे 25 परशेंट ज़ादा है तो यहां पर इसको 125 लिखेंगे तो यहां पर हमारी question की language से यह condition तैयार हो गई है पहली संक्या दूसरी संक्या के कितने परतिसत के बराबर है तो देखे यहाँ पर दूसरी संग्या के यह कितने परतिशत के बराबर है पहली संग्या, पहली संग्या है हमारी 115 परसेंट, यानि 115 और यह है दूसरी संग्या का कितना परतिशत है, यह पूछा गया है, दूसरी संग्या यहाँ पर है हमारी 125, तो 125 का यह कितना परसेंट ह यह हमें find करना है तो देए इसको बहुत आसानी से कर सकते हैं 100 से गुणा percent का चिन अब यहां से इसको आम हल करेंगे 25 पंजे 125 और 25 चो का 100 अब यहां पर पांच से इसको डिवाइड करेंगे तो देए पांच दुनी 10 एक बचा हो गये बारा पांच दुनी 10 दो पर मारने नहीं चलेगी पॉइंट लगा अगर हो गया 25 पंजे 25 पांच से इसको डिवाइड किया अब साड़े 22 चो का यानि साड़े 22 गुणा चार करें तो साड़े 22 चो का होता है 90 जैसे कि 22 चो अटशी और पॉइंट 5 चो का 2 होता है यानिक 25 तो साड़े 22 चो का होता है 90 तो पहली संग्या दूरी संग्या का 90 परसेंट के बराबर है और यह हमारी कोश्चन का अंसर होगा 90, ओप्शन A कोशन नमबर साथ किसी नगर की जनसेंग्या में वार्शिक रूप से डाई परसेंट की व्रद्धी होती है किंदु इस्तान अंत्रन के कारण पर्तिवर्स पॉइंट पांच परसेंट की कमी हो जाती है तो फाइनल रिजल्ट बनता है डाई माइनस पॉइंट पांच को लिखेंगे गटा कर दो परसेंट की व्रद्धी होती है पर्तिवर्स तो दो वर्स में व्रद्धी परतिसत क्या होगा यह हमें फाइंड करना है तो यहां से हम कोश्चन कॉल करेंगे जैसे कि मैंने बताय था किसी भी नगर की जन्जिंग्या पहले सो रही होगी और उस पर हम पर्तिवर्स दो परसेंट की व्रद्धी करकर लिखेंगे एक सो दो परसेंट गुणा एक सो दो परसेंट और अब इसको हम यहां से अल करेंगे तो हमारे कोश्चन का अंसर हमें प्राप्त हो जाएगा देखें दो जीरो से मैंने दो जीरो काटा और एक सो दो की यहां पर हम गुणा करेंगे तो देखें एक सो दो का वर्ग होता है सो से दो जादा है तो दो का वर्ग लिखेंगे जीरो चार और एक सो दो में दो जोड़ेंगे यह जादा ही एक बार फिर देख लेजिए जैसे कि हमें एक सो दो का वर्ग गयात करना है तो यहां पर हम देख लेंगे कि यह संक्या दो सो से कितनी जादा है यह सो से दो जादा है तो दो का ही वर्ग करेंगे दो का वर्ग हो गया चार तो जीरो चार लिखेंगे अब इसके बाद इस 102 में या दो जादा 300 से तो 102 में ये दो ही जोड़ लेंगे तो 104 हो जाएगा और जैसे कि बटे में यह 100 है तो बटे में 100 से हम इसको बाग करेंगे दोंग छोड़कर इस प्रकार हम इस सवाल को हल कर सकते हैं तो देगे 102 गुना 102 का गुणा करने पर आता है 104004 और 100 से हम यहाँ पर गुणा करेंगे सो से यहाँ पर हम इसको बाग करेंगे तो 2 हम छोड़कर हम यहाँ पर लगएंगे एक सो 4.04 अब हम यहां से मालूम करेंगे कि हमारे जन संक्या पहले 100 ती अब बढ़कर हो गई 104.04 तो यहां से हमें मालूम हो गया है कितना परसेंट की व्रद्धी होई है जन संक्या में है तो परशेंट व्रद्धी होगई ओप्शन भी चार पॉइंट जीरो चार ओप्शन भी हमारे कोश्चन का अंसर है अब हम नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं किसी कक्सा के 22% विद्याति ने बाइलोजी यानिके जीविग्न लिया तो बायो लेने वाले विद्यातियों का परशेंट है 22% और 24% ने गनित लिया यानिके मैत लिए तो च्वालिस परसेंट ने आपर मेत लिया यदि परतेग विद्यार्ति ने जीविग्ञान या अगनित में से कम से कम एक विशे लिया है तथा चालिस विद्यार्तियों ने दोनों विशे लिया है तो यहाँ पर कम से कम एक या 40 विद्यार्तियों ने दोनों विशे लिया है तो यहाँ पर हम language के according question को हल कर रहे हैं तो यहाँ पर दिया है कम से कम एक विशे लिया है तथा 40 विद्यार्तियों ने दोनों विशे लिया है तो दोनों विशे लेने वाले छात्रों की संग्य यहाँ पर 40 बताई गई है और यहाँ पर हम देख लेंगे कि दोनों विशे लेने वाले छात्रों का परसेंटेज कितना हो गया है जोड़ लेंगे इसको बातर वैच चवालिस जोड़ेंगे 116 परसेंट बनता है तो यहाँ से हमें मालूम हो गया है कि 100 परसेंट से जितना भी अधिक होगा वैं दोनों विशे लेने वाले छात्रों की संग्या को रिपरजेंट करता है तो सो से जादा यहाँ पर हमें 16 परसेंट अधिक दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर 16 परसेंट जो अधिक है यही दोनों विशे लेने वाले छात्रों की संग्या को प्रेजेंट कर रहा है तो 16% अमारे इदर दोनों विशे लेने वाले छात्र हो गए और इदर 40 विध्यार्तिये से हो गए जो दोनों विशे लेते हैं तो यहाँ पर equal to equal concept हो गया है तो इसको अब अमल करेंगे परसेंट की 20 इदर लगाएंगे आप 16 से इसको डिवाइड करेंगे 16 दूनी 32 आठ बचेंगे हो गए 80 16 पंजए 80 और एक जीरो बचेंगे तो इस परकार हम कह सकते हैं कि कुल कक्सा में विध्यार्तियों की संक्याथ 250 तो विध्यार्तियों की संक्याथी 250 यही हमारे question का answer है option C 250 पच्छाष्चाष्चाष्चाष्चाष्